हेलो दोस्तों नमस्ते, आंटी की रसोई में आपका स्वाज़त है, संदी के मौसम है, कभी-कभी तीखा खाने के बाद मीठा खाने का भी मन करता है, इसलिए हम आपके लिए एक रेसिपी लेकर आए हैं, उसका नाम है नारिल की वर्फी, नारिल की वर्फी जटपट बन जात है, इसके लिए हमको जो सामदी चाहिए, वो हम आपको बता रहे हैं, ये गोला है, इसको हमने कस्द दिया है, ये शक्कर लिया है, ये कटे हुए बदाम लिया है, अब हम पैन रख रहे हैं, अब ये नारिल कसा हुआ, डाल दिया है, अब इसको हल्का सा सेट देंगे, गैस बिलकुल लौ में रखेंगे, अब यह नारेयर हलके से सीख चुका है, इसमें नमी होती है, इसकी वज़े से इसको सेगा जाता है, अब इसको मैं निकाल रही हूँ, अब हम चास्मी बनाएंगे, जितनी शक्र लिये है, उतना ही पानी प्रिया है, गैस तेज कर लेंगे, और इसको चलाते जाएंगे, दो तार की चास्मी बनाएंगे, जब तक चास्मी नहीं बन जाएगे, जब तक छास्मी बन जाएगे, जब तक उसको चलाते रहेगे, अब मेरी चास्मी बन चूकी है, यह देखे, इतनी काडी यहोगी इसमें, अब ये नारिर को हम मिला देंगे अब इसको निकालने जा रही हूं कि अबड़ भी जार पिंगानगे अब अबब दिंगाने अब कर दो आपकिन अबड़गे कि अबड़ा आ रही हूं अब इसक हाँ आपकिन अब़गे इसको इस तरह से जमा देंगे आप इसकी कटिंग करेंगे अब इसकी कोई भी शेप दे सकते हैं इसमें हमने बादाम लगा दिये अब ये बर्फी तई आ रहे हैं आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिए सब्सक्राइब करिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए धर्नेवाद